नमस्कार दोस्तो भारत के रेसलर रवी कुमार दहिया ने यहाँ पे सेमी फाइनल में जीत हासिल करके इतिहास रज दिया है दोस्तो आपको बता दू कि यो पहुँच गए है फाइनल में यानि भारत को अब सिल्वर या गोल्ड मेडल पक्का है बहुत लोगों के मन में सवाल था कि आज मुकाबला उनका फाइनल है वो कब होगा कब खेला जाएगा तो उसी के बारे में आज बताने वाला हूं दोस्तो तो वीडियो को लाज तक जरूर देखिएगा रवी कुमार दहिया ने सेमी फाइनल में कजाकिस्तान के पहलवान को हरा के जैसे ही फाइनल में जगह बनाई दोस्तो भारत के प्रसंसक यहाँ पे खुसी से जूम उठे आपको बतानू कि वो फाइनल में पहुँच गए हैं और उनका अगला टारगेट गोल्ड मेडल होगा ओलंपिक के इतिहास में एक ही ऐसे प्लेयर रहे हैं दोस्तो जिन्होंने इन्विज्वल यानि अकेले गोल्ड मेडल जीता है और वो हैं 2008 बीजिंग ओलंपिक में अविनो बिंदरा ने और अगर आज दोस्तो रवी कुमार दहिया गोल्ड मेडल जीत जाते हैं तो भारत के दूसरे गोल्ड मेडल जीतने वाले इन्विज्वल प्लेयर बन जाएंगे तो आज अगर बात कर उनके फाइनल मुकाबले की तो आज उनका फाइनल मुकाबला भारतिय समय अनुसार चार बज कर बीस मिनट पे खेला जाएगा तो भगवान से यही दूआ करते हैं दोस्तों कि भारत को पहला गोल्ड मेडल ओलम्पिक में टोकियो ओलम्पिक में आज ही के दिन मिल जाए